Hello friends, good morning, happy Republic Day and Basant Panchami के आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज मैं मालपुआ बनाने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने मैदा लिया है और लिया है मैंने दूध और ये जो सूजी है ढाई सौ ग्राम, उसको मैंने रात को ही भिगो के रख दिया था। यहाँ पे लिया है मैंने नारियल का बुरादा और ये खावा सोडा। आपके पास जितने क्वांटिटी में सारे सामान हो, मतलब मैदे वगैरह हो, उस हिसाब से डालें। और इसमें दूध, चीनी भी डालेंगे हम। चीनी तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो ये तो मीठा ही नहीं लगेगा। और सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे ये हरी इलायची, उसको हम थोड़ा सा कूट लेंगे और फिर डाल देंगे। पहले मैं इसमें दूध डालती हूँ। दूध डाल के इसको मिक्स करूँगी अच्छे से। इसको मैं ऐसे ही पूरा ये करके मिक्स कर लूँगी। इसमें अभी और दूध लगेगा, इतने दूध से नहीं होएगा ये, थोड़ा ज़्यादा है हमारा मैदा। ये देखिए मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें नारियल का बुरादा डाल देती हूँ। और ये जो मैंने सूजी को भिगो के रखा था, उसको भी मैं इसमें मिक्स कर लेती हूँ। चीनी को भी अपने स्वाद के अनुसार चीनी डालें। वैसे मालपुआ थोड़ा मीठा ही अच्छा लगता है। इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और मिक्स करके हम इसको ढक के रख देंगे कम से कम एक घंटे के लिए, ताकि ये अच्छे से फूल जाए, सेट हो जाए। तो फिर जब हम पुआ बनाएँगे तो बहुत अच्छा हमारा फुला फुला सा पुआ बनेगा। और इसको ना ज़्यादा पतला नहीं घोरें, ज़्यादा पतला अगर हम घोरेंगे तो ये फिर जाके तेल में फैल जाएगा और सारा जो तेल होता है ना वो इसमें घुस जाता है और अच्छा नहीं लगता, बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली सा लगता है। कि देखिए कितना अच्छा है, इसको मैंने सेट कर दिया है। अब मैं इसे ढक के रख दूँगी कम से कम एक घंटे के लिए। अक्सर तो लोग इसको रात में ही घोल के रख लेते हैं, अगर सुबह में बनाना होता है तो फिर इसमें खावा सोडा डालने का ज़रूरत नहीं होता है और बहुत ही अच्छा से ये मिक्स हो गया रहता है। ये देखिए ये एक घंटा हो गया है। अब मैं इसको फिर से चला चला के घोलूँगी। इसमें मैंने थोड़ा सा ये इलायची डाल दिया है कूट के, हरी इलायची जो होती है ना उसके दाने को मैंने कूटा है और फिर इसमें डाला है। इधर मैंने कढ़ाई ही चढ़ा लिया है तेल, इसमें घी डाल के रखे हैं हम और घी मेरा पघिल रहा है, अभी थोड़ा थोड़ा गर्म हो रहा है।
वैसे आज ना बहुत ज़्यादा तेज़ हवा चल रहा है हमारे तरफ़ तो फिर गैस चलने में थोड़ा दिक्कत हो रहा है क्योंकि खिड़की से बहुत तेज़ हवा आ रहा है। और ये देखिए इसको हम ऐसे ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, नहीं तो तेल में जाके फैल जाएगा और बहुत तेल इसमें घुस जाएगा और अच्छा नहीं लगेगा खाने में। क्योंकि जब भी हम, मैं हमेशा सबसे सुनती हूँ कि मेरे मालपुआ में बहुत ज़्यादा तेल हो जाता है और उनको अच्छा नहीं लगता है, लेकिन इसमें ज़्यादा तेल नहीं होगा, बहुत ही अच्छा बनेगा ये मालपुआ हमारा। देखिए मैं इसको ऐसे मिला लेती हूँ। जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है तब तक मैं इसको अच्छे से फेंट लूँगी। इसको अच्छे से फेंट लेंगे, वैसे ही मिला मिला के। वैसे भी ये हो गया है, लेकिन फिर भी जब हम थोड़ा फेंट लेंगे ना तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। जो हमारे चीनी थोड़ा सा खड़ा वड़ा होगा वो भी मिल जाएगा। बहुत अच्छा बनेगा ये, बहुत ही अच्छा फुला फुला सा बनेगा। एक मैं थोड़ा छोटा सा डाल के देखती हूँ कि मेरा तेल गर्म हुआ है कि नहीं। ये देखिए थोड़ा थोड़ा गर्म हो गया है, लगभग लगभग गर्म हो गया है। मैं इसमें और डालूँगी और डाल के इसको बनाऊँगी, मैं तल के दिखाऊँगी आपको। आप ना थोड़ा थोड़ा मैदा लेकर के उसमें डालें, घोल को थोड़ा ही डालें, क्योंकि ज़्यादा डालेंगे ना तो ये मोटा हो जाएगा और फिर मोटा हो जाएगा तो अंदर से कच्चा रह जाता है। और ऐसे हम थोड़ा थोड़ा डाल के करेंगे ना तो फूलेगा भी और बहुत ही अच्छा बनेगा। आप इस तरीक़े से मालपुआ बनाएं, बहुत टेस्टी बनता है। इसमें जो मैंने खावा सोडा और नारियल का बुरादा डाला है, इससे बिल्कुल ही मिठाई के जैसा स्वाद आता है। और दूध से मैंने इसको घोला है, बिल्कुल भी ये एकदम गोल ये कि जैसे गुलाब जामुन के जैसा लगता है। अगर आप भी ऐसा बनाएं तो बहुत टेस्टी बनेगा। और मैं आपके लिए और भी रेसिपी लाऊंगी पुआ का, जो ऐसे मैं बनाती हूँ। एक ये तरीका है, एक और है जिसमें हम केला वाला डाल के बनाते हैं, एक चाशनी वाला भी हम बनाते हैं। मैं उन सारे चीज़ों की वीडियो बना के डालूँगी। दूध वाला भी बनाते हैं हम, पुआ और रबड़ी भी बनाते हैं। जो चीज़ भी बनाते हैं ना हम उसके वीडियो में वैसे जब भी मैं बनाऊँगी तो आपको शेयर कर दूँगी। और ये देखिए कितना सुंदर सा, कितना फुला फुला सा हमारा ये मालपुआ बन के रेडी हुआ है। और इसमें बिल्कुल बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं घुसेगा और बहुत ही अच्छा बन ये होगा, बनेगा। अभी इसमें मेरा कढ़ाई थोड़ा बड़ा है तो इसमें और ये होगा, हटेगा। फिर मैं साइड साइड से और भी डालती जाती हूँ।
मैंने जो तल के रखा था, जो तल हो गया था, उसको मैं थोड़ा सा गार गार के और निकालूँगी। जो भी एक्स्ट्रा तेल होगा वो निकल जाएगा। जो थोड़ा कच्चा है, ये जो इतना मोटा मोटा दिख रहा है ना, रियल में वो मोटा है ही नहीं। ये देखिए कितना फूला हुआ है। इसको तेल में डालते ही बिल्कुल ही फूल जाता है और बाद में ये थोड़ा पतला हो जाएगा। देखिए कितना सुंदर ये फूला फूला सा बना है। जैसे मैंने स्टेप बाय स्टेप बनाया है ना, वैसे ही आप भी बनाएँगे तो आपका भी पुआ बहुत ही अच्छा बनेगा। अब मैं इसमें और थोड़ा डाल लेती हूँ। इसमें और वैसे ही फैला फैला कर थोड़ा सा हाथों से वैसे करके डालेंगे करछल से। कि देखिए कैसे फूल के आ गया हमारा ऊपर। इसे बनाना इसको बहुत ही इजी है, थोड़ा सा ये करना पड़ता है। देखिए कितना सुंदर फूल गया है और बिल्कुल कहीं से फूटा नहीं है। अगर ये हमारा जो घोल होता पतला तो फूट जाता। सबके साथ जो पुआ बनाते हैं ना मालपुआ, उनके साथ यही प्रॉब्लम होता है कि उनका घोल पतला हो जाता है और ये फूट जाता है। लेकिन देखिए इसका घोल बिल्कुल भी पतला नहीं हुआ है, इसलिए ये फूट नहीं रहा है। और बहुत ही अच्छा इसको थोड़ा मीडियम फ्लेम पे बनाएँ ताकि अच्छे से अंदर से बिल्कुल ही ये हो जाए, सीज जाए, कच्चा नहीं रहे। और देखिए कितना सुंदर सा हमारा ये मालपुआ हो रहा है, बन रहा है। और इतना मैंने बना के निकाल भी दिया है। ये देखिए कितना ही, बहुत ही ज़्यादा थोड़ा गर्म था ये। और मैंने इसको घी में बनाया है तो बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है इसका।
अभी मुझे बहुत सारा बनाना है तो मैं सबको बनाऊँगी। तब तक अगर आप लोगों को मेरा वीडियो ये अच्छा लगा हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।